नमस्कार बहुत स्वागत है आज के स्पेशल जोतिश जराहट के कारिक्रम में मैं हूँ आपके साथ आपका इश्टो फेंड संतो संतोशी रिष्टे में सबसे नजदीक का रिष्टा हमारे रक्त से संबंधित रिष्टा होता है हमारे रक्त से संबंधित रिष्टों में सरवो परी माता और पिता का होता है जिसमें माता का संबंध हमारे ननिहाल से होता है और पिता का संबंध हमारे दधिहाल से होता है दादा घर से होता है ये दोनों रिष्टे हमारे जीवन के दोनों पाउं हैं, दोनों नेत्र हैं, दोनों हाथ बाया अंग ये चंद्रमा है, मा है, दाहिना अंग ये सूर है, पिता है कनेक्शन जोड़िएगा, समझ में आएगा तो ठीक है, नहीं तो आप तार्किक बात करेंगे, हवा में न बात कभी किया है संतोश संतोशी ने, न कभी हवा में बात करता है मैंने भी पिछले कुछ दिन पहले, मंगल के द्वारा, पित्ररिण सिद्ध किया था वो पित्ररिण संतान की कुंडलियों से पता चलता है जैसे वन्ष रुका तो कन्या के कुंडली में मंगल पीडित रहेगा, तो उसको भाई प्राप्त नहीं होगा आज हम सूर्य और चंद्र से कनेक्शन आपके जन्मांत में जागरित करने के निमित यह कारिक्नम कर रहे है प्रेवित्रों, हम एक दिन में सब कुछ कर लेना चाहते हैं यह हमारी भोग प्रवित्ती होती है, हमारा दुख उठाने का यह संसकार होता है हमारे संसकार में अगर बहुत दुख उठाना लिखा है तो हम चाहेंगे कि सब कुछ एक दिन में एक घंटे में सब कुछ हो जाए और चीजें बिखर जाती हैं भायानक तरीके से बिगड़ जाती है हर चीज की एक विद्धी है ये कैसे हो सकता है कि चावल और दाल हम कुकर में डाले और सोचें कि बस एक मिनट में दाल पक जाएगी ये तो next to impossible है बच्चे के जर्म लेते ही हम सोच ले कि वो दौड़ने लग जाएगा पौधा लगाते ही हम सोच ले कि आज ही फल आ जाएगा विधि क्रिया विधिग्यम क्रिया की विधि जानने वाला लक्ष्मिवान होता है हर क्रिया का एक निश्चित समय है निश्चित विधी है निश्चित हमारे जीवन की निश्चित आयू है तो प्रियमित्रों पित्र रिण पित्र प्रकोप जो होता है जो पित्रों का प्रभाव हमारे जीवन में होता है इसकी शांति की एक विधी है आप गया जी जा करके किसी भी जानकार विद्वान पंडा से मिलिए उससे पूछिए कि संपूर्ण क्रियाओं में कितना समय लगता है तो कहेंगे एक माह का श्राद पक्ष के सोलह दिन सौर्ट है और तीसरा शौर्ट हम करते हैं नौ दिन में नौमी से लेकर नौमी दसमी एकादसी द्वादसी त्रियोदसी चतुरदसी अमावस साथ दिन यह हम शौर्ट करते हैं और इनी साथ दिनों में भागवत अगला कर्म होता है अगला कर्मकांट होता है और भागवत हम साथ करवा देते हैं, पूरा कारिकरम सुनिएगा, अगर आप अपने पितरों से प्यार करते हैं, अगर आप अपने पिता से प्यार करते हैं, तिस कारिकरम को पूरा सुनिएगा, जानना आपका हक है, आप जानिए पूरा, कराना ना कराना वो आपके हाथ में क्योंकि पित्र शांती के लिए तीन अंग आवश्यक है प्रथमंग आपका शरील साथ दे रहा हो तन, दूसरा चीज, आपके मन में श्रद्धा हो तन, मन और तीसरा चीज, मुद्ड़ा तीनों अगर साथ दिया, तो आप पित्र शांती करा सकते हैं नहीं तो आप भोग के मर जाएंगे पता नहीं कि स्पीड़ी में आपके पित्र त्रिप्ति प्राप्त करेंगे प्रेत बनकर विचनन करते हुए आपको श्रापित करते रहेंगे पित्र श्राप होता है यूरोप टूर पे आप दस लाग खर्च कर सकते हैं बेटा बेटी की कोचिंग पे आप 15 लाग 20 लाग खर्च कर देंगे एक करोण का भजट लेकर के उसको MBBS बनाना चाहेंगे भले हुँ फश्टियर में ही चलबसे मर जाए पित्र प्रकोप में आयू संकट होता है तो बच्चे कम आयू के हो जाते हैं बिवाह पक्ष तक आते आते उनका अलपायू योग जागरित हो जाता है क्योंकि पित्र प्रकोप में वंश नहीं चलता है और मैं पिछले पांच वर्षों से अपने पित्रों को भी तार रहा हूं आपके भी पित्रों को तारने का प्रयास कर रहा हूं आप ये कैसे कह देते हैं कि पैसे नहीं है जानते हैं क्यों कहते हैं आप पैसे नहीं है क्योंकि आपकी गाड़ी चल रही होती है यही जब आप हॉस्पिटल जाते हैं और डॉक्टर डराता है कि किटनी तो फेल हो गई है तब आप जेवर भी गिरवी रख देते हैं 20 जगें गिरगिरा के हाथ भी फैलाते हैं जमीन बेच देते हैं मकान बेच देते हैं गाड़ी बेच देते हैं क्योंकि वहाँ पर गाड़ी रुक रही है आपको लग गया कि गाड़ी रुक जाएगी डाक्टर ने तो कह दिया किटनी फेल लिवर फेल अब पूरी बैसे अब सब पैसे बैस्ता हो जाएगी आपकी अब आपकी गाड़ी नहीं रुकेगी अब आप कहीं न कहीं से कर लेंगे पैसा लेकिन पित्र त्रिप्ती के लिए पैसे वह नहीं है तो यह आपकी सोचने की आवशक्ता है आपको समझना होगा जबकि वो एक सवा लाख रुपे जो हम नो प्रॉफिट नो लॉस पे हम जो करवा रहे हैं आपके रहने खाने की दवस्ता सेवे निश्टार सुविधा के साथ कि आप सुखी रहेंगे तभी तो कौन सा पूजा कर पाएंगे आप कौन सा पूजा कर पाएंगे दुख उठा कर आपकी सुख सुर्धा का ध्यान रखते हुए बिलकुल शॉर्टेश्ट रूप में पूर्टा के साथ मैं पूरी व्यवस्ता करवा रहा हूँ पूरी व्यवस्था मेरी चल रही है तो समझने की आवश्यक्ता आपको जरूर है आप इसको समझे इसको पकड़े इसको पाए इसको माने देर मत करिए चुकि संख्या सीमित है मेरे पास वहां रुकने की व्यवस्था सीमित है मेरे ब्रामलों की संख्या सीमित है इसलिए आपको तुरंत इस पर ध्यान दे करके कदम बढ़ाना होगा और पित्र शांती के लिए आज अभी रजिस्टेशन करवाई है एक बार अपने पित्रों का अपने पिता का चेहरा देखे जो अब इस दुनिया में नहीं है अपने दादा का चेहरा देखी जो अब इस दुनिया में नहीं है और फिर सोचिये कि वो इंतजार कर रहे हैं कि उनका वंश, उनका पुत्र, उनका पौत्र आएगा और उन्हें मोक्ष गावी बनाएगा होते हैं मतलब यह हम परालोकिक बात नहीं कर रहे हम यहीं की बात कर रहे हैं यहीं समझा रहा हूँ मैं आप समझने की जरूरत है तो बिल्कुल विलम बना करिए तुरंत बुकिंग कराईए और पितरों का आशिरवाद तत्काल प्राप्त करिए इसके बाद जो गाड़ी आपकी स्पीड पकड़ेगे वो आप सोच नहीं सकते आने वाले साथ पीड़ियां तर जाती है और हर एक को करना है आपको भी करना है आपके भाई को भी करना आपके पुत्र को भी सब को करना होता है हर किसी का डारेक्ट जो पिता है उसके लिए करना होता है तो जब गैप होता चला आता है तो फिर 4-5 पूरी के बाद किसी को करना होता है इसको हर वर्ष किया जाता है तो आईए 9354619250 पर वाटसप करिए और तुरंत पित्रशांती महायग्य में भाग लेजिए 26 सितंबर से 2 अक्टूबर होगा 25 सितंबर को आपको पहुंचना होगा दो लोगों के रहने खाने की सारी व्यवस्ता है दो से जादा होने पर शुल्क एक्ट्रा लगेगा जल्दी से वर्ष अप करिए और पूरी जानकारी लेकर जितनी जल्दी हो सके बुकिंग करा लिए धन्यवाद नमस्कार शिलाले कैसी भी दशा कैसा भी ग्रहों का हुदुष प्रभाव बस एक ग्रहदीब आपके जिवन को भर देगा खोश्यों से हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीब जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीब व्यापार के लिए बुद्ध ग्रहदीब संतान के लिए संतान गोपाल धन हे तू महालक्षमी कर्ज कोट विवाद मंगल ग्रहदीब मॉडलिंग और एक्टरस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीब तो अगर आपको भी खुशियों की चाहा है मंगवाईए अपना खास ग्रहदी दीप एक खुशियां अनेक मंगवाद प्रहदी खुशियों के लिए शुशियों की चाहा है